बाव लोग क्या हाल हैं? उमेद करता हूँ सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे From Season 3 का लास एपिसोड यानि 10th एपिसोड का प्रोमो ब्रेकडाउन करने वाले हैं अभी और ये प्रोमो ब्रेकडाउन की लास वीडियो होगी इस From Season 3 के वैबसो की जहां मैं सुरू करने से पहले एक बार सभी को दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा क्योंकि इस वीडियो के बाद बहुत से वो वियोवर वापस नहीं आएंगे जो सिर्फ From सिरीज के जरिये ही मुझसे जुड़े थे और सिर्फ इसे ही देखने आते थे बाबा आप लोग ने बहुत प्यार और इंस्पिरेशन दिया मुझे इस वैबसो पर काम करने के लिए दिल से सभी को बहुत थैंक यू सुरुवाद करते हैं सेंटी जादा नहीं होंगे लेकिन सुरुवाद करने से पहले मैं एक जपरदस न्यूज और देना चाहता हूँ आप लोगो को डियून प्रोफेसी पर काम सुरू हो चुका है और तीन दिन के बाद मैं साइलो सीजन टू पर भी काम सुरू कर दूँगा ऐसे ही जैसे अभी फ्रॉम सीजन थी के लिए काम चल रहा है लगातार explanation video and breakdown theory video आती रहेंगी तो बाव प्रोमो की बात करें जहां फस्स सीन में बॉइट, डॉना एंड सारा एलजिन को counter करते नजर आ रहे हैं और जो मेरे regular viewers हैं वो ये जानते होंगे कि क्यों आखिर एलजिन को ये लोग counter कर रहे हैं क्योंकि एलजिन ने फातिमा को चुपाया है, we know that, और by the help of सारा इन लोगों को पता लग गया होगा कि फातिमा को एलजिन नहीं चुपा रखा है और ये discussion हम पिछले 5-6 वीडियो में लगातार करते भी आ रहे हैं, एक बार फिर बता देता हूँ, कुछ new viewers के लिए है ये बात, जो एक spoiler के रूप में भी आपको मिल सकती है बावा interrogation के दौरान पता चल जाएगा कि एलजिन ने आकिर फातिमा को कहा चुपा रखा है लेकिन इन सब चीजों से पहले एलजिन का यही कहना होगा कि फातिमा के पेट में जो बेवी है, उसकी मदद से हम इस टाउन से बाहर निकल जाएंगे लेकिन वो बेवी फातिमा का नहीं है, वो उनको दिया जाएगा जहां से बेवी वो बिलॉंग करता है और पूरी दुनिया जहान को अब ये बात पता लगी ही चुकी होगी और शियोरली उनको तो पता होगाई जो मेरे टेलिग्राम चैनल से भी जुड़े हुए है कि बावा फातिमा इसमाइली मॉंस्टर को जन्म देने वाली है जहां एक सीन में फातिमा डिलीवरी के दौरान चीकते हुए भी नजर आ रही है और बावा एक फैन मेड प्रोमो में तो स्माइली मॉंस्टर को जस्ट पैदा हुए होता भी दिखाई दिया है खेरे स्माइली मॉंस्टर की पैदा हुए फोटो भी लिग हो रखी है जो मैंने टेलिग्राम चैनल पर डाल लखा है लेकिन एलजिन से इंटेरुगेसन के दौरान सारा एलजिन की आग भी फोडने वाली है अब ये बात कितनी सच होती है कितनी नहीं वो एपिसोड 10 में ही बता चले है लेकिन एलजिन की आग फोटी हुई फोटो इंटरनेट पर लगातार सरकुलेड भी हो रही है लेकिन दूसरे सीन में जेड एंट टेविथा एक साथ देखने को मिल रहे हैं वो भी फार एवे बॉटल ट्री पर और जेड महबते का सारूख खान क्यों बना है आखिर भाई जेड वाइलिन बजाती नजर आ रहा है तो ये थियोरी सच होने वाली है गया कि जेड एंट एविथा पिसले जर्म के लवर हैं और मेभी वो पुराना टाइम पूरा याद करना चाह रहे हो जहां तब उन्हें आंकोई चिल्डन की बली दी जा रहे ही होगी और साइद वो अपना पूरा मोमेंट रिकॉल कर रहे होंगे एक साथ इस फारवे बॉटल ट्री पर आकर या फिर इस वाइलिन बजाने का पीछे भी कोई ना कोई टास्क होगा जिससे वो आंकोई चिल्डन सारे उनके पास आए होंगे विद वाइड वोई और वो एक्चुल सॉल्डन बताएंगे साइद पर मेबी कोई टास्क हो सकता है और वोईलिन बजाना ये एवई बेफजिल नहीं हो सकता क्योंकि प्रोमो के एक सीन में जेट को सड़नली बहुत कुछ याद आता है और वो ऐसा चहरा भी बनाता है जस्ट वोईलिन स्टॉप करके या फिर इस वोईलिन टास्क के पीछे ये और अपने पुराने दिन याद करने की कोईशिस भी कर रहे होंगे और इसी याद में कही न कहीं सॉलिशन भी छुपा होगा जहां टैविथा का ये वही सस्पीसियस फेस फिर देखने को मिल रहा है जो हमने एंडिंग में देखा था जो हमने पिछले एपिसोड में तब देख रहे थे जब उसे विक्टर के पास जाते ही ये याद आया कि वही मिरांडा है लेकिन बावा यस अभी टैविथा को पूरी याददास वापस नहीं आई है तो मेबी एपिसोड 10 के स्टार्टिंग में हमें वो मंजर देखने को मिल सकता है टैविथा की बाकी याद आते हुए जहां बात करें तो इन दोनों फोटो में जेड और टैविथा एक साथ देखने को मिल रहे है पहले तो जेड के घर में जहां वो बाटल ट्री से निकली परची में कुछ मिस्ट्री इन्होंने डिकोट कर ली है दूसरी फोटो ये बैक्डराउंड पेंटिंग के साथ देखने को मिल रही है जहां में भी टैविथा जेड को पूरी तरीके से याद दिलाने की कोशिस कर रही होगी कि हम दोनों पिसले जन्म के हज्बन और वाइफ थे और ये सारी चीजे हमारे सामने ही स्टार्ट हुई थी जहां इन पेंटिंग्स में इन बॉटल ट्रे की पर्चियों में जेड और टैविथा से रेलेटेट कोई ऐसा राज जरूर छुपा हुआ है जो सॉल्यूसन तक ले कर जाएगा देखते हैं बावा एपिसोड 10 में ये सारी चीजे है और जस्ट थियोरी और प्रेडिक्सन सही होगी या नहीं सही होगी तो मजा ही आ जाएगा भई दूसरा विक्टर की याद का सिलसला अभी खत्म नहीं हुआ है उसे और भी कुछ याद आना बागी है जो प्रोमो के इस सीन से पता लग रहा है विक्टर कुछ ऐसे ट्रेड मार्क पर जाके इंवेस्टिगेट करने की कोशिस कर रहा है जो साइद उसकी मॉम मिरांडा ने कुछ छुपा कर बनाया होगा जो विक्टर को अब दिरे दिरे याद आ रहा होगा बैसे मैं एक्साइटेड हूँ कि विक्टर टैविथा को मॉम बोले गा या नहीं दूसरा देखा जाए तो टैविथा के अब तीन बच्चे हो गए है और इस फोटेज में इथन एंड विक्टर एक साथ भी देखने को मिलना है तो देखते हैं वावा एविसोट 10 में इन दोनों के बीच क्या क्या खेचडी पकती है और ये वाला एंगल कहां तक गूस्ट होता है बाकि ये तो हमें मोटा मोटा पता लगी गया है कि विक्टर टैविथा इन जेट का करेक्टर इस टाउन के कर्स को डिकोट करने के लिए डायरेक्टर रस्पॉंसिवल है और यस मेकर इन करेक्टर के लिए यही डेस्टिनी चुनकर भी रखा है लेकिन मैं एकसाइटेड हूँ रेंडल जूली और मिरिल के करेक्टर के लिए कि ये क्या तबाही मचाने वाले है बहुत प्रोमो में दिख रहा है कि मिरिल को भी हैड़ स्ट्रोक ट्रॉमा आ रहे हैं अब जस्ट लाइक जूली और मैं रेंडल दैस वाई कि क्रिस्टी मिरिल से पूछ भी रहे है कि आर यू ओके दूसरी तरफ रेंडल को फिर वही बक्स प्रॉब्लम दिख रही है मनलब महसूस हो रही है जो प्रोमो में दिख रहा है वह वह इट लोक लाइक कि टाउन के एक तरफ कुछ सुप्रीम पावर हैल्प तो कर रही है इस टाउन के कर्स को तोड़ने के लिए जो टैवी था विक्टर और जेट के रूप में हमें मदद मिल रही है बट दूसरी तरफ रेंडल जूली और मिरिल भाई ये फिर प्रॉबलम में फस्ते दिख रहे है सीजन टू की एंडिंग की तरह है फिर वही मंजर होते नजर आ रहा है हमारे सामने तो वह ये तीन करेक्टर भी काफी मिस्टरी अपने साथ लेके चल रहे हैं कहीं इन तीनों पर एक अलग से वीडियो में सारा पास्ट एंड फ्यूचर कनेक्शन जोड़के कनकुलीजन निकालने की कोशिस करेंगे इन पर अलग से बात कर लेंगे बागी बाबा बॉइड का भी बहुत बड़ा रोल होने वाला है एपिसोड 10 में और बॉइड प्रोमो में फिर से केव के अंदर जाता दिख रहा है जो मेभी सारा के जर्य ये भी पता लग जाएगा कि फातिमा ने आखिर पैदा किसे किया है क्योंकि सारा को वोईसे सुनाई दे रही है और साइद उसने बॉइड को बताया होगा कि स्माइली मॉनस्टर पैदा हो चुका है और बॉइड का हाथ में गन लेकर केव में जाना भाई एक ही चीज को दर्साता है कि किसी को तो मारने जा रहा है ये बंदा दूसरा स्माइली मॉनस्टर के साथ अपने बॉइड का 36 का आकड़ा भी है जो पिछले सीजर में हमने देखा ही था कि बॉइड ने कैसे स्माइली मॉनस्टर को मारा था तो भाई वो मंजर फिर से साथ रिकॉर्ल होता है नजर आ रहा है मेभी मेभी फिर से इसे ही मारने निकल पड़ा होगा बट इडिज जस्ट थियोरी बाकी अब लगाती है विराम क्योंकि प्रोवों में जो जो भी था हमने डिसकस कर लिया है बाकी और कुछ तो क्लिज नहीं निकले है अब मिलते है नेक्स वीडियो में लेकिन बावा एक उड़ती उड़ती खबर आई है कि जिम मरने वाला है वो भी एक ऐसे monster creature के हाँ जो दिन में भी निकल सकता है और बहुत लोग इसे man in yellow कहकर भी address कर रहे है जो एक नया powerful monster इंटर्ड्यूस होने वाला है हम लोगों को दूसरा उड़ती उड़ती खबर ये भी आई है कि in the end of episode 10 एक जूली future से आईगी तो देखते हैं ये बात कितनी सच होती है कितनी नहीं वो तो episode 10 में ही बता चलेगा भागी भाई ये episode 10 master blaster होने वाला है और episode 10 में ही ऐसा बहुत कुछ मिलने वाला है तो उन पर भी बात करेंगे theory breakdown and story plotting video यानि future story build up वाली video में जो हम अपना assumption set करेंगे prediction करेंगे यहां तक पहुंच गए तो उसका वाला वीडियो पसंदा ये पसंदा ये तो like कर दीजिए नहीं हो तो चैनल को subscribe कर दीजिए and मिलते हैं वावा जैए